हरिओम प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नवंबर के महीने की वो कौन सी सबसे लकी राशियाँ हैं, कौन सी सबसे भाग्यशाली राशियाँ हैं जिनके जीवन में कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं, जिनके जीवन में बहुत बेहतर स्थिति नवग्रह बना रहे हैं। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। आइए सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं, जो सबसे पहली लकी राशि है वो राशियों के क्रम में भी सबसे पहली राशि है मेष। मेष राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न में ही गोचर कर रहे हैं और आपके भाग्य भाव के भी अधिपति बन रहे हैं। लग्न में गोचर करते हुए ये आपके पंचम भाव में दृष्टि डाल के, सप्तम भाव में और नवम भाव में दृष्टि डाल के आपके जीवन में, चाहे वो ज्ञान की बात कर ली जाए, चाहे वो धन की बात कर ली जाए, दाम्पत्य जीवन की बात कर ली जाए, और साथ में देखा जाए तो शनिदेव भी अभी तक वक्री थे, अब वो भी मार्गी हो चुके हैं। तो आपके आय भाव की वृद्धि करते हुए शनिदेव आपके जीवन में देखा जाए तो ये जो चारों भाव हैं ये बहुत महत्वपूर्ण हैं। लग्न हो गया, आपका पंचम भाव हो गया, नवम भाव और आय भाव। हर एक भाव अपने आप में महत्वपूर्ण है, परंतु हमारे जीवन में ये भाव बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि लग्न अर्थात हम खुद, भाग्य, ज्ञान और आय। यदि किसी की ये स्थिति बने कि भाग्य साथ दे, क्यों? क्योंकि उसके पास ज्ञान है, खाली भाग्य साथ नहीं दे रहा, साथ में ज्ञान भी है। और लग्न अर्थात वो खुद, उसके चरित्र, उसकी सोच, उसकी निर-, निर्णय लेने की क्षमता बहुत बेहतर हो जाए और आय के साधन बन जाए, तो फिर उसके जीवन में समस्याएं काफ़ी हद तक दूर ही हो जाती हैं। और इसके अलावा देखा जाए तो सूर्य, मंगल और बुध सप्तम भाव में बैठे हैं और ये 16 तारीख को ही अष्टम भाव में आ जाएंगे। तो सप्तम भाव में सूर्य का बैठना बहुत श्रेष्ठ नहीं है। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर दाम्पत्य जीवन में समस्याएं उत्पन्न करेंगे, परंतु देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि होने की वजह से ये समस्याएं दूर हो जाएंगी। और 16 तारीख को ही, 16 नवंबर को ही मंगल और सूर्य दोनों ही राशि परिवर्तन करके अष्टम भाव में आ जाएंगे। तो पहली राशि ये रही। दूसरी राशि है वृष राशि। तो वृष राशि की बात इसलिए हमने की क्योंकि यहाँ पर राहु महाराज अब इनके आय भाव में आ चुके हैं और शनि महाराज इनके दसम भाव में हैं और जो कि भाग्य के अधिपति भी बन रहे हैं। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जब राहु एकादश भाव आय भाव में आते हैं तो ये बहुत कुछ देते हैं, अर्थात आपकी जो मनोकामनाएं हैं उसे भी पूरी करेंगे, आपके जो बिगड़े काम थे उसे भी पूरा करेंगे, साथ में आय के साधन एन केन प्रकारेण, अर्थात कैसे भी करके वो आपको आय दिलवाएंगे। साथ में आपके भाग्य भाव के अधिपति शनिदेव आपके कर्म भाव में बैठे हैं, तो फिर इससे बढ़िया क्या चाहिए। भाग्य भी साथ दे और जो आप काम करें वो भी पूरे होते जाएं। और देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति आपके व्यय भाव में जरूर बैठे हैं, परंतु यहाँ समझने वाली बात यह है कि देवगुरु बृहस्पति की राशि आपके आय भाव में है और आपके अष्टम भाव के अधिपति बन रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति की राशि में राहु बैठे हैं, इसीलिए वो बहुत खराब फल नहीं दे पाएंगे। और देवगुरु बृहस्पति को आप जानते हैं कि हमेशा वो अच्छा रिजल्ट ही देने वाले ज़्यादातर होते हैं अन्य ग्रहों से, इसीलिए हमने वृष राशि को भी शामिल किया। अब हम अगली राशि की बात कर लेते हैं। तो अगली राशि है धनु राशि। धनु राशि की बात की जाए तो धनु राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति खुद लग्न के अधिपति हैं और यहाँ पर देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में आपके विराजमान हैं और पंचम भाव में ये बैठते हुए सीधी दृष्टि अपनी आपके आय भाव में डाल रहे हैं। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि इस दुनिया में दो ही बड़े हैं, एक पैसा और एक राम। तो जहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही हो आपके आय भाव में तो प्रभावित करेंगे ही, साथ में ये अपनी दृष्टि से आपकी पूरी कुंडली को प्रभावित कर रहे हैं और आपके देखा जाए भाग्य को भी ये प्रबल कर रहे हैं, भाग्य का भी साथ दिलवा रहे हैं। साथ में देवगुरु बृहस्पति अपनी <clears throat> लग्न में भी दृष्टि डालते हुए और आपके जीवन में, क्योंकि देखिए हर एक व्यक्ति के जीवन में ये बहुत महत्वपूर्ण है कि वो निर्णय क्या लेता है, वो सोचता क्या है और फिर उसे अप्लाई कैसे करता है। तो जब देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है आपके, वो भी पंचम भाव में बैठे हैं मंगल की राशि में, तो सीधी सी बात है आपके सोच को बहुत बेहतर बना देते हैं और निर्णय लेने की क्षमता को भी, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति कौन है? ज्ञान। जब हमारे अंदर नॉलेज हो और फिर कोई निर्णय ले तो वो तो निर्णय सही ही होगा। और साथ में क्या है, भाग्य का भी साथ दिलवा रहे हैं, साथ में आय के साधन भी बना रहे हैं। और यहाँ पर देखा जाए तो सूर्य, मंगल और बुध आपके यहाँ पर आय भाव में विराजमान हैं, तो वहाँ पर सूर्य नीच के तो हैं, परंतु बुधादित्य योग का भी निर्माण है और उसमें देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि हो गई। तो ये काफ़ी ज़्यादा देखा जाए तो ग्रह स्थितियाँ जो हैं तो आपके फेवर में हैं। साथ में शनिदेव भी आपके फेवर में हैं, अभी तक वक्री थे, अभी मार्गी हो गए, आपके तृतीय भाव में विराजमान हैं। तो ये शनिदेव यहाँ भी बैठ के आपके पराक्रम में वृद्धि कर दे रहे हैं। तो जब यहाँ पर मूल विषय देखिए समझने की बात है कि अब ये बातों से संभव है आप कंफ्यूज हो गए हों, मैं एक निचोड़ बता देता हूँ कि यदि आप कोई निर्णय लेते हैं, आपने सबसे पहली तो अच्छी सोच, फिर सही निर्णय, फिर यहाँ शनिदेव आपके पराक्रम की वृद्धि कर दिए तो आपने मेहनत भी की, साथ में भाग्य का भी साथ मिल गया और आय के साधन भी बन गए। तो व्यक्ति क्या चाहता है कि हमारे जीवन में मान सम्मान, धन, यश, प्रतिष्ठा, ये चीज़ें चाहिए और वो सब चीज़ें नवग्रह आपको देने जा रहे हैं। तो इसीलिए ये राशियां थी जो कि नवंबर के महीने की सबसे सौभाग्यशाली राशियां भी कही जाएंगी। और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण इसके पीछे रीजन है। हम वीडियो को ज़्यादा बड़ी नहीं करना चाहते हैं और यहाँ समझने वाली मूल बात है कि जो ये सबसे बड़े ग्रह हैं और जो सबसे बड़े मुद्दे हैं हमारे जीवन में, वो हमारे साथ हैं, बस और क्या चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाइए जिससे लोगों को मालूम पड़ सके। और ये सीरीज हमने पिछले महीने से ही शुरू की है और इसे कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं, आप ज़रूर कमेंट में बताएं, क्योंकि जिससे आप निर्णय ले पाते हैं कि हाँ आप अपने लाइफ में कुछ बड़ा कर सकते हैं इस समय। ये समय अर्थात आपके साथ है, आपको पता चल गया तो आप मेहनत करें तो और भी शीघ्रता से सफलता आपको मिल सकती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।